नमस्कार। लॉकडाउन के दौरान बेसहारा लोगों को भोजन उपलब्ध कराने के बारे में ध्यान देने योग्य बातें। भोजन बनाने वाले व्यक्ति किसी प्रकार के रोग या बीमारी से ग्रसित ना हो, ऐसे व्यक्तियों को खाना बनाने के कार्य में कतई ना लगाएं। भोजन बनाने वाले व्यक्ति मुंह पर मास्क, हाथों में दस्ताने और सिर पर हेड कैप अवश्य पहने। भोजन बनाने वाले व्यक्ति समय-समय पर साबुन से हाथों को धोते रहें। भोजन की कच्ची सामग्री, विशेषकर सब्जियों को गर्म पानी से अच्छी तरह धोकर और स्वच्छता के साथ ही खाना पकाया जाए। लोगों को भोजन उपलब्ध कराने से पहले हाथों को सैनिटाइज करने की व्यवस्था करें अथवा एक वॉश बेसिन और साबुन की व्यवस्था करें, जिससे कि व्यक्ति अपने हाथ धोकर भोजन ग्रहण करे एवं संक्रमण से बच सके। खाना परोसते समय भीड़ इकट्ठा ना होने दें और कम से कम दो मीटर की दूरी पर प्रत्येक व्यक्ति को खड़ा करते हुए लाइन लगवाते हुए खाना वितरित करें। जहां तक संभव हो बेसहारा व्यक्तियों को खाना उपलब्ध कराने के उपरांत उनसे कहें कि वे कहीं एकांत में जाकर अपना भोजन ग्रहण करें। यदि बेसहारा व्यक्तियों को खाना खिलाने हेतु व्यवस्था की गई है तो ये ध्यान रखा जाए कि उन्हें पंक्ति में बिठाकर खाना खिलाया जाए। प्रत्येक व्यक्ति को एक दूसरे से कम से कम दो मीटर की दूरी पर बिठाया जाए और पंक्ति से पंक्ति के बीच की दूरी कम से कम चार मीटर रखी जाए। भोजन परोसने के लिए दोने पत्तल का ही प्रयोग करें। भोजन के उपरांत दोने पत्तल को डस्टबिन या कूड़ेदान में फेंकें। यदि आप इन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो आपकी जान के साथ अन्य व्यक्तियों की जान को भी खतरा हो सकता है और corona वायरस का संक्रमण हो सकता है। सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। NIEPVD परिवार आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।